इस्राइल और हमास के युद्ध को तीन दिन बीच चुके हैं और चौते दिन भी लगातार हमले जानी हैं हर तरफ तबाही का मंज़र है लाशों के धेर में हर कोई अपनों को तलाश रहा है चीख पुकार के बीच भी धमाकों का शौर थम नहीं रहा है हमास आतंकियों के हमले से इसराइल में भारी तबाही मची है फिलिस्टीनी आतंकी संगठन हमास ने 7 अक्टूबर की सुभा अपने कट्टर दुश्मन इसराइल पर 20 मिनट के अंदर 5000 से ज्यादा रॉकेट दागे जिसने इसराइल समेर पूरी दुनिया को हिला कर रख दिया लेकिन हमास के इस भीशन हमले के बाद इसराइल भी चुप नहीं बैठा और लगतार दो दिनों से गाजा पट्टी और फिलिस्टीन के इलाकों में बमों की बारिश की जा रही है नुकसान दोनों तरफ हुआ है मौत का आकरा सोला सो को पार कर गया है वहीं इसी बीच सभी और से मासूमों की जिंदगियां तबाह करने के लिए एक शक्स को जिम्मेदार माना जा रहा है उसका नाम है महमद डायफ महमद डायफ हमास के मिलिटरी विंग का चीफ कमांडर है साल दो हजार दो से डायफ हमास की सैन्न शाखा का प्रमुख है एक रिपोर्ट के अनुसार डायफ का जन के समय नाम महमद दीन इब्राहिम अलमस्री था इसके पहले भी डायफ का नाम इसराइल में आतंग फैलाने के मामलों में आता रहा है अब भी इस आतंग की महमद डायफ को अपने किये पर कोई पश्तावा नहीं है उसने इसराइल पर हमले को ऑपरेशन अल असका स्टॉम नाम दिया है यहां तक की एक बयान में महमद डायफ ने कहा कि आपरेशन अल असका स्टॉम गाजा की 16 साल की नाके बंदी इसराइली कबजे और हाल की घटनाओ की पूरी श्रंखला का जवाब था वहीं इसराइल पूरी ताकत के साथ हमास को जवाब देने में जुटा है पश्चमी देश भी इस जग में इसराइल का समर्थन कर रहे हैं दूसरी ओर मुस्लिम देश फिलिस्तीन के हक में खड़े हैं यह सभी देश लगातार दोनों पक्षो को जग रोकने की अपील कर रहे हैं